newsclick से जुड़े पत्रकारों पर एक्शन, राजनीतिक दलों ने कार्रवाई पर उठाए सवाल, बीजेपी ने इस पर दिया कैसा जवाब।
गृह मंत्री के अंदर है, उनकी मर्जी के बगैर पत्ता हिलता है।
मेरा अपना विचार है कि लगता है तानाशाही आ चुकी।
चीन से फंडिंग विवाद के बीच newsclick से जुड़े कई पत्रकारों के ठिकानों पर delhi police की special cell ने कार्रवाई की है। समाचार न्यूज एजेंसी ए एन आई के मुताबिक इस दौरान कई पत्रकारों से पूछताछ भी की गई है। पुलिस ने वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश को हिरासत में लिया। ये कार्रवाई delhi police की special cell के अधिकारियों की ओर से की गई है। आपको बता दें कि newsclick पर चीनी फंडिंग के आरोप लगते रहे हैं। लोकसभा में भी बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने भी न्यूज पोर्टल पर यह आरोप लगाए थे। साल दो हज़ार इक्कीस में delhi police की आर्थिक अपराध शाखा ने सबसे पहले newsclick को मिली अवैध फंडिंग को लेकर मुकदमा भी दर्ज किया था। वहीं delhi police की इस कार्रवाई पर अब राजनीतिक दलों ने सवाल उठाए हैं, बल्कि उन्होंने इसका विरोध करते हुए कहा कि मीडिया की आजादी छीनी जा रही है। राजद सांसद मनोज झा ने कहा, पत्रकारों पर हुई ये कार्रवाई इतिहास में दर्ज होगी।
समझता हूं इससे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण और दुर्भावनापूर्ण कार्रवाई ठीक गांधी जयंती के पश्चात कोई नहीं हो सकती थी। क्यों कह रहे हैं आप delhi police? गृह मंत्री के अंदर है, उनकी मर्जी के बगैर पत्ता हिलता है। जो लोग आपसे सवाल पूछें, जो आपकी भजन मंडली में शामिल होने से इनकार करते हैं, आप उनके साथ, ये आपका स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर हो गया। एक फासिस्ट स्टेट की जितनी उसके अवयव होते हैं सब आप में विद्यमान है। क्या नजीर पेश कर रहे हैं आप? अगर मैं आपातकाल के उस छोटे से दौर को छोड़ दूं, आज तक आजाद हिंदुस्तान में किसी भी सरकार ने अपनी आलोचना करने वालों के प्रति इस प्रकार की दुर्भावनापूर्ण वेंडेटा की कार्रवाई नहीं की है। कौन कौन नाम है, कितना लंबा उनका करियर है, किस तरह से उन्होंने एक चिंतक के रूप में, ना सिर्फ पत्रकार के रूप में, उर्मिलेश जी हों, सोहेल हों, अभिसार हों, प्रबीर पुरकायस्थ हों, भाषा हों, कितने कितने नाम हैं, अनिंद्यो हों, क्या है आपको गुरेज क्या है? ये कोर्निश नहीं कर रहे हैं आपके सामने, जी हुजूर जी हुजूर नहीं कर रहे हैं। ये नहीं कहते हैं कि राजा तेरे सुबह की जाए, राजा तेरे शाम की जाए, क्योंकि उनको प्रजा से मतलब है, लोकतंत्र में लोक से मतलब है और आपको तंत्र से मतलब है। लेकिन यकीन मानिए, मैं आज की ये कार्रवाई इतिहास में दर्ज होगी और प्रतिकार सड़कों पे होगा।
इसके अलावा congress सांसद प्रमोद तिवारी ने कार्रवाई का विरोध करते हुए कहा कि तानाशाही देश में आ गई है। साथ ही उन्होंने कहा कि congress इस कार्रवाई की निंदा करती है।
जिस तरीके से मीडिया की अभिव्यक्ति पर, मीडिया की स्वतंत्रता पर सिर्फ अंकुश नहीं लगाया जा रहा है, कई रूपों में लगाया जा रहा है। आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, और अब तो बीभत्स स्वरूप आ गया कि जो इसके बाद भी बोलेगा हम नौकरी से उसे उसके चैनल से निकलवा देंगे। बाहर निकल के अगर वो स्वतंत्र रूप से बोलेगा तो फिर हम उसको गिरफ्तार करेंगे और इस तरह गिरफ्तार करेंगे कि जल्दी जमानत भी ना हो सके। ये आने वाले चुनाव के पहले भारतीय जनता पार्टी सरकार सारे पत्रकारों को संदेश दे रही है। हम स्वतंत्र भारत में स्वतंत्र पारिता पत्रकारिता के पक्षधर हैं। आतंकवाद के खिलाफ हमने हमेशा लड़ाई लड़ी है, हम उस लड़ाई को लड़ेंगे, परंतु उसकी आड़ में अगर झूठा फंसाया जाएगा पत्रकारों को तो हम पत्रकारिता के साथ खड़े हैं, पत्रकारों के साथ खड़े हैं और इस कदम की कठोरतम शब्दों में निंदा करते हैं।
वहीं सी पी I am के महासचिव सीताराम यचुरी का कहना है कि पुलिस उनके घर पर आई थी क्योंकि उनके एक साथी जो उनके साथ रहते हैं, उनका बेटा newsclick के लिए काम करता है। इस पर सीताराम यचुरी ने बताया कि पुलिस ने उनसे सवाल करे, साथ ही उन्होंने उनका लैपटॉप और फोन ले लिया। वो क्या जांच कर रहे हैं कोई नहीं जानता, लेकिन अगर ये मीडिया को दबाने की कोशिश है तो देश को इसके पीछे का कारण पता होना चाहिए। आइए आपको सुनाते हैं इस पर क्या कुछ कहा सीताराम यचुरी ने।
Residents, the police came there because there is a comrade who lives with me there, who works in our office. His son works for the Newsclick. So they came to question him. He asked questioning on what? Nothing, no question. They just took his laptop and his uh, cell phone and went away. Why? What is the charges? What are they investigating? Nobody knows. If this is an attempt to try and muzzle the media and the press, et cetera, that the, the I mean, the media has uh, faced this earlier, they'll, they'll also handle it. But what is it? What is the issue? That the country must know.
वहीं विपक्ष ने BJP पर सवाल उठाए। newsclick पर हुई कार्रवाई पर विपक्ष ने BJP पर सवाल उठाए तो इस पर केंद्रीय मंत्री anurag thakur का भी बयान आया। उन्होंने कहा कि अगर किसी ने गलत किया है तो उस पर जांच एजेंसियां काम करती हैं और इसी के तहत ये कार्रवाई और ये काम हो रहा है।
Sir, in a very unusual development, Delhi police early morning today conducted raids in the houses of many journalists. How do you justify this?
देखिए, मुझे जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं है। अगर किसी ने गलत किया है तो उसके ऊपर जांच एजेंसियां काम करती हैं और ये कहीं नहीं लिखा कि आपके पास अगर गलत तरीके से पैसा आया होगा, आपत्तिजनक कोई कार्य होगा, तो उसके ऊपर कोई जांच एजेंसी कार्रवाई नहीं कर सकती। जांच एजेंसियां स्वतंत्र हैं, वो अपनी कार्रवाई नियमों को देखकर करती है।
delhi police की special cell ने यू ए पी ए के तहत केस दर्ज कर लिया है और इसी के तहत ये कार्रवाई की जा रही है। इसके साथ ही पुलिस उर्मिलेश और अभिसार शर्मा के अलावा कई और पत्रकारों से भी पूछताछ लगातार कर रही है। इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।